वेलकम बैक टू बैक्तु बैक मार यूटूब चैनल आज हम आपको दिखाने वाले हैं अगर आपके सूट की जो अगर टाइट हो गई है यानि कि जो आपके फस रही है आती नहीं है तो इसको आप कैसे लूज कर सकते हैं और बिना हम कपड़ा लगाई से लूज कर सकते हैं पिने किसी कपड़े की मदद से तो उसको हम कैसे करें और नया लॉक या नया डिजाइन कैसे दें तो यहां पर हम सबसे पहले इसके जानी को निकाल लेंगे जहाँ तक हम टाईट लग ज़िए हैं वहाँ तक हम टाईट लग दीत है फो viewing किस्टम्ट ताइट है हमारी स्लिप्स वहां तक हम इसको खोल लेंगे अब धीरे धीरे सुरीं की मदद से या फिर आपके पाश सिलाई निकालने का जो नेल्स आता है तो वह भी ले सकते हैं उसकी मदद से भी आप इसको निकाल सकते हैं तो इस तरीके से हम इसको इसकी सिलाई को निकाल और इसमें हम अलग अलग तरिके के नए नए डिजाइन दे सकते हैं अगर हमारी स्लिप्स टाइट हो रखी है अगर लूज है तो इसको हम टाइट कर सकते हैं या अगर हमारी टाइट है तो इसको हम लूज कर सकते हैं तो यहां पर हम इसकी स्लाई को इस तरह से निकाल के और पूल ली है यह थितने एक हमें ना उपण सीक्वली और दression कि और फोल्ड से दृट करोनई को सबसे पहले जो पर फोल्ड रखा इस पर के अब छी मीकर बन करने दो क्यों होग अनुद कलेывайтесь इसी तरीके से हम अगले साइट भी सिलाई लगा लेंगे बीच में इसमें बटना रखा है आप बटन निकाल के भी सिलाई लगा सकते हैं आप डायक्ट भी इस तरह से जिस तरह मैंने लगाई है उस तरह भी लगा सकते है तो देखी इस तरह से हमारी सिलाई लगकर कंपलीट ह में फ完全 हो चुकी है अब हम एसमें क्या करेंगे तो पहले हम उपर की साइट 제 सिलाइ le TE yake के अपनी Todos की सिलाई को पक्का प्का देंगे इसमें फिली को प्लानager o और इस पर हम सिलाई लगा देंगे इस तरीके से जहां तक हमारा खुलावा एरिया है जिस तरह हम कुर्टी में चाग बनाते हैं साइडों में उस तरीके से हम यहां पर इस तरह के चाग बना लेंगे इस तरह से हम घुमा कर सिलाई को दूसरी साइड ले आएंगे और इस तरह से यहां पर भी स्लाइ लगा देंगे तो यहां पर देखे हमारी जो स्लीफ से वह लूज हो गई है इसको हम ऐसे ही रखेंगे यहां पर अब हम इसको डाल के दिखाते हैं अपने हाथ में तो यहां पर इस तरह से ओपन रहेगी आप भी अपनी स्लीफ को कोई नया लूग देना चाहते हैं तो इस तरह के से ओपन कर सकते हैं तो इसी के साथ हम देते हैं आपसे विज़ा फिर मिलेंगे नेक्स वीजियो में तब तक चलिए बाबाई टेक केर